Bharat का झारखंड प्राकृतिक दृष्टि से काफी समृद्ध राज्य है। यहाँ अधिकांश क्षेत्र घने जंगलों और खनिजों से भरा हुआ है। विभिन्न प्रकार के खनिज यहाँ भूगर्भ से निकालकर अलग अलग जगह पहुँचाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ कोयले की खदानों से ईंधन के रूप में कोयला भारत के विभिन्न कारखाना तक पहुँचाया जाता है। यहाँ के प्राकृतिक पर्यटन स्थलों में आप नदी, झरने, घाटी, पहाड़ आदि देख सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आज हमारे साथ जानिए झारखंड के जंगलों के मध्य बसी खूबसूरत patratu ghati के बारे में। आप इस घाटी को देखकर जरूर कहेंगे कि यह चीन, जापान या अमेरिका की घाटी है, लेकिन सच बताऊं तो यह खूबसूरत घाटी झारखंड में स्थित है। जानिए पर्यटन के लिहाज से यह घाटी आपके लिए कितनी खास है। आगे बढ़े इससे पहले हमारी एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल बटन को भी प्रेस कर दें। झारखंड के रामगढ़ जिले में स्थित पतरातू एक खूबसूरत घाटी नगर है जो अपने मनमोहक वातावरण, पहाड़ी सौंदर्य और बांध के लिए जाना जाता है। यह घाटी नगर समुद्र तल से 1300 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। वीकेंड पर घूमने और मौज मस्ती के लिए यह काफी फेवरेट डेस्टिनेशन है, जहां आप अपने परिवार या दोस्तों के साथ आ सकते हैं। यह पहाड़ी स्थल हरे भरे जंगलों से घिरा हुआ है, जिसे घुमावदार सड़कें आकर्षण बनाने का काम करती है। यह पहाड़ी स्थल अपने पतरातू बिजली संयंत्र के लिए भी काफी लोकप्रिय है। एक शानदार अवकाश के लिए आपको यहाँ जरूर आना चाहिए। patratu ghati का भ्रमण कई उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किया जा सकता है। अगर आप एक प्राकृतिक प्रेमी हैं तो आप यहाँ सुकून भरा समय प्रकृति के करीब जाकर बिता सकते हैं। एकांत प्रेमियों के लिए भी यह जगह काफी ज्यादा मायने रखती है। यहाँ के घने जंगल, नदी, झील और शांत माहौल अपार मानसिक और आत्मिक शांति प्रदान करते हैं। यह पर्यटन स्थल अभी भी अधिकांश ट्रेवलर की नजर से दूर है, इसलिए कुछ नया जानने और अनुभव करने के लिए यहाँ आप आ सकते हैं। एक एडवेंचर के शौकीन के लिए भी यहाँ बहुत कुछ उपलब्ध है। आप यहाँ ट्रेकिंग, हाइकिंग का भी रोमांच भरा अनुभव ले सकते हैं। इन सब के अलावा आप नलकारी नदी और पतरातू झील की ओर भी रुख कर सकते हैं। पतरातू का भ्रमण साल भर में नहीं किया जा सकता है। यह भूखंड गर्मियों के दिनों में काफी तपता है और सर्दियों के दौरान काफी ठंड ग्रहण करता है, लेकिन सर्दियों का मौसम यहाँ आने का आदर्श समय माना जाता है। आप यहाँ अक्टूबर से लेकर फरवरी के मध्य भ्रमण के लिए आ सकते हैं। पतरातू झारखंड के रायगढ़ जिले में स्थित है, जहाँ आप परिवहन के तीनों संसाधनों की मदद से आ सकते हैं। यहाँ के निकटवर्ती हवाई अड्डा रांची एयरपोर्ट है। यहाँ से आप बस या प्राइवेट कैब की मदद से भी पतरातू पहुँच सकते हैं तथा रेलवे की सुविधा भी यहाँ पे उपलब्ध है। दोस्तों, हमारे देश में इतने अच्छे अच्छे पर्यटन स्थल होने के बावजूद भी कुछ लोग विदेश घूमने चले जाते हैं। मैं उनसे आग्रह करता हूं कि आप एक बार इन सब जगहों का भी भ्रमण जरूर करें। दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी comment बॉक्स में प्रतिक्रिया जरूर दें तथा वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।